ये दोस्तों, आज हम पढ़ते हैं तुर्क आक्रमण का सबसे जो दूसरा टॉपिक है पार्ट मोहम्मद गजनवी के बारे में। मोहम्मद गजनवी के बारे में पढ़ते हैं। गजनी साम्राज्य की स्थापना की थी अलप्तगीन ने नौ सौ बासठ ईस्वी में। अलप्तगीन के गुलाम सुबुक्तगीन ने, इसका गुलाम था ये सुबुक्तगीन, ने 977 में यामिनी वंश की स्थापना की और गजनी की गद्दी पर बैठ गया। अलप्तगीन गजनी का संस्थापक था, लेकिन सुबुक्तगीन ने क्या किया, यामिनी वंश की स्थापना की और गजनी राज्य में बैठ गया। सुबुक्तगीन प्रथम तुर्की शासक था, तुर्की शासक था सुबुक्तगीन, जिसने भारत पर आक्रमण किया और हिंदू शाही शासक जयपाल को पराजित भी कर दिया। हिंदू शाही यहाँ पे कौन था उस समय? जयपाल। जयपाल को उसने परास्त किया और जयपाल को महमूद के इतिहासकारों ने ईश्वर का शत्रु बताया है। Mahmud gajnavi के शत्रुओं को क्या बताया है? ईश्वर का शत्रु बताया जयपाल को। काबुल और पंजाब में हिंदू शाही राजवंश का शासन था। उस समय जब उसने आक्रमण किया था तो माना जाता है कि काबुल और पंजाब में हिंदू राज्य का राजवंश था। उसकी राजधानी उद्भांडपुर थी। पंजाब और उधर काबुल में उद्भांडपुर राजधानी बनाया। इसे वेहंद भी कहा जाता है। उद्भांडपुर को वेहंद नाम से भी जाना जाता है। अलबरूनी, अलबरूनी के अनुसार हिंदूशाही वंश के शासक कुषाण नरेश कनिष्क के वंशज थे। अलबरूनी के अनुसार हिंदूशाही वंश के शासक जो थे वो कुषाण नरेश कनिष्क के वंशज थे। कनिष्क के हिंदूशाही जो राजवंश था वो कनिष्क के वंशज माने जाते थे। सुबुक्तगीन का पुत्र Mahmud gajnavi ने नौ सौ अट्ठानवे ईस्वी में अपने छोटे भाई इस्माइल की हत्या की और गद्दी पर बैठ गया। 1030 ईस्वी तक वह शासन किया। अब ध्यान रखना, पहले आया सुब अल्पत अलप्तगीन, फिर आया सुबुक्तगीन। सुबुक्तगीन का बेटा था इस्माइल, उसकी हत्या किसने की? Mahmud gajnavi ने। और 1030 तक वो गद्दी पर बैठा रहा। उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी से 1030 तक, लगभग 32 साल मान लो। Mahmud gajnavi ने अमीन उल मिल्लत, मिल्लत Mahmud gajnavi ने अमीन उल मिल्लत मुसलमानों का संरक्षक और तथा यामिनी उद्दौला साम्राज्य का दाहिना हाथ, यामिनी उद्दौला, दौला मतलब ऐसे मान लो चाहे सनी देओल का डोला, तो दौला, तो यामिनी उद्दौला और अमीन उल मिल्लत स्थापना की। यामिनी उद्दौला मतलब साम्राज्य का दाहिना हाथ की उपाधियां बगदाद के खलीफा अल कादिर बिल्लाह से प्राप्त की। तो बिल्लाह से इसको क्या मिला? बिल्ला से मिला, बिल्ला से क्या मिला? मिल्लत और दौला।
अमीन उल मिल्लत और यामिनी उद्दौला। महमूद इस्लाम सॉरी महमूद इस्लामी इतिहास में प्रथम मुस्लिम शासक था जिसे सुल्तान की उपाधि धारण की। यह ध्यान रखना बच्चों कि मुस्लिम, प्रथम मुस्लिम शासक था जिसने सुल्तान की, यहाँ से सुल्तान की उपाधियाँ शुरू होती है। पहले, इससे पहले किसी ने सुल्तान नहीं धारण किया था। अब जो आएँगे जैसे सल्तनत काल वगैरह पढ़ेंगे अपन, उसमें सल्तन, सुल्तान आएँगे, लेकिन उससे पहले सल्तनत काल में सबसे पहले सुल्तान की उपाधि जो धारण की थी सबसे पहले मुसलमानों में, वो था महमूद गजनवी। तारीख एक गुजीदा के अनुसार सिस्तान के राजा खलफ बिन अहमद को हराने के बाद महमूद ने सुस्तान के, सुल्तान की उपाधि धारण की थी। तारीख एक गुजेदा के अनुसार सिस्तान के राजा खलफ बिन अहमद को हराने के बाद महमूद ने महमूद ने सुल्तान की उपाधि धारण की थी। ये ध्यान रखना कि इसने सुल्तान की उपाधि धारण की, लेकिन कब की? सिस्तान के राजा खलफ बिन अहमद को हराने के बाद में, अहमद को हराने के बाद में सुल्तान बना था ये महमूद। खलफ बिन अहमद को हराने के बाद में ये सुल्तान बना था, इसने उपाधि धारण की थी, ध्यान रखना। तो बच्चों तीन उपाधियां आ गई, अमीन उल मिल्लत, यामिनी उद्दौला और सुल्तान। ये तीन उपाधियां इसकी इंपॉर्टेंट उपाधियों में आती हैं। अब पढ़ेंगे गजनवी के भारत पर आक्रमण के कारण। अब क्या कारण रहे कि इसने आक्रमण किया अपने को? सबसे पहला कारण था महमूद के भारत आक्रमण का प्रमुख उद्देश्य धन लूटना। ये तो नॉर्मल सी बात है, धन लूटना था, न कि इस्लाम का प्रचार करना। ये बात कहता है इरफान हबीब। इरफान हबीब कहता है कि वो धन चाहता था, न कि इस्लाम का प्रचार। उत्तबी महमूद का दरबारी इतिहासकार, ये बेटा इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये बात कि उत्तबी कौन था? ये इतिहासकार था, दरबारी इतिहासकार। दरबारी इतिहासकार के अनुसार महमूद के आक्रमणों का उद्देश्य जिहाद और इस्लाम का प्रचार करना था। उत्तबी कहता है कि ये तो प्रचार करना चाहता था इस्लाम का, जबकि इरफान क्या कहता था? नहीं, ये तो पैसा चाहता था। उत्तबी एकमात्र इतिहासकार था जिसने महमूद को पर भारत का आक्रमणों का वर्णन किया, किंतु उत्तबी Mahmud gajnavi के अभियानों में उसके साथ भारत नहीं आया था। ये ध्यान रखना, उसने आक्रमणों का वर्णन अपनी बुक में जरूर किया है, लेकिन उसने ये नहीं बोला कि वो भारत आया, वो, वो नहीं आया था भारत के साथ। गजनवी ने खैबर दर्रे को पार कर भारत पर आक्रमण किया। ये भी इम्पोर्टेंट है कि ये भारत में Mahmud gajnavi कहाँ से घुसा? ये घुसा था खैबर दर्रे से भारत में आया। महमूद के आक्रमण के समय कश्मीर में रानी दिद्दा व कन्नौज में इतिहास में प्रतिहार शासक राज्यपाल का शासन था। ये इंपॉर्टेंट है कि महमूद ने जब आक्रमण किया तो कश्मीर में कौन था? कश्मीर में रानी दिद्दा थी। कश्मीर में Mahmud gajnavi के समय रानी दिद्दा का शासन था और कन्नौज में प्रतिहार शासक राज्यपाल का शासन था? तो कन्नौज में राज्यपाल और कश्मीर में रानी दिद्दा। कन्नौज में राज्यपाल और कश्मीर में रानी दिद्दा। बंगाल में पाल शासक महिपाल था। बंगाल का शासक कौन था? पाल महिपाल। बंगाल में पाल महिपाल। चंदेल शासक विद्याधर था, जिस पर 1019-20 में मोहम्मद ने आक्रमण किया, किंतु उसे परास्त न कर सका। चोल शासक राज राज प्रथम व राजेंद्र प्रथम थे। तो देखो बेटा, ये बता रहे हैं कि उस समय उस समय कश्मीर में कौन था? रानी दिद्दा। कन्नौज में कौन था? राज्यपाल। बंगाल में महिपाल शासक था। चंदेल शासक कौन था? विद्याधर। और चोल शासक कौन था? राजराज प्रथम और राजेंद्र प्रथम। राजराज प्रथम और राजेंद्र प्रथम, ये क्या थे? ये चोल शासक थे। विद्याधर को तो उसे एक हज़ार उन्नीस बीस में महमूद ने आक्रमण किया, किंतु वे उसे परास्त नहीं कर सका था। तो ऐसे था कि ये भूमिका है कि वो आया तब कौन कौन था, आया तब कौन कौन था? कश्मीर में रानी दिद्दा थी, कन्नौज में कौन था? कन्नौज का राज्यपाल था, बंगाल में महिपाल शासक था, चंदेल का विद्याधर था और महमूद ने उसको परास्त करने की कोशिश की, वह परास्त नहीं कर सका। और चोल शासक जो थे वो दो थे, राजराज प्रथम और राजेंद्र प्रथम। महमूद ने भारत पर पर प्रथम आक्रमण हिंदू शाही शासक जयपाल पर 1000 ईस्वी में किया। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, भारत भिड़ते ही सबसे पहले आक्रमण किया था जयपाल पर। जयपाल ने Mahmud gajnavi से पराजित होने पर 1001 में आत्मदाह कर लिया। आत्मदाह मतलब अपने आप को जला लिया था, आत्मदाह कर लिया। शाही वंश में जयपाल के बाद आनंदपाल, त्रिलोचनपाल, भीमपाल उत्तराधिकारी हुए। कौन कौन? आनंदपाल, त्रिलोचनपाल और भीमपाल उत्तराधिकारी हुए। ध्यान रखना बच्चों, जब Mahmud gajnavi भारत आया था उस समय महमूद सबसे पहला आक्रमण किसके ऊपर किया? जयपाल पर 1000 में किया। 1000 में जयपाल ने आत्मदाह कर लिया। इसके पास जो शासक हुए उत्तराधिकारी जयपाल के, आनंदपाल, त्रिलोचनपाल और भीमपाल। अब देखते हैं अपन सर हेनरी इलियट के अनुसार महमूद ने 1000 ईस्वी से 1027 तक भारत पर 17 बार आक्रमण किए। इलियट कहता है, इलियट इलियट क्या कहता है कि इसने 17 बार आक्रमण किए। महमूद के आक्रमण के समय सिंध व मुल्तान पर मुस्लिम शासन था। सिंध और मुल्तान उस समय मुसलमानों के अंडर कंट्रोल में था। मुल्तान पर अब्दुल फतेह दाऊद नामक करमाथी शिया राज संप्रदाय के अनुयायी का शासन था। मुल्तान पर अब्दुल फतेह दाऊद, नामक कर्माथी सिया संप्रदाय के अनुयायी का शासन था। महमूद ने मुल्तान पर 1004 ईस्वी पर चार और पाँच ईस्वी में आक्रमण किया। कब किया? मुल्तान पर। मुल्तान पर कब किया? 1004 और पाँच में, बाद में, पहले अपने पर किया, जयपाल पर आक्रमण एक हज़ार एक एक हज़ार में किया, फिर चार और पाँच में क्या किया? आक्रमण किया मुल्तान पर, जो भारत पर चौथा आक्रमण था। अब चार से चौथा वैसे ही चौथा हो गया, तो चार से चौथा आक्रमण था। अब आगे देखते हैं बच्चों, देखो महमूद ने 1008 में छठा अभियान हिंदूशाही शासक आनंदपाल के विरुद्ध किया। मैंने बताया था ना, आनंदपाल, त्रिलोचन पाल और भीमपाल। तो आनंदपाल पर इसने किया था आठ में, छठवा अभियान तो छठा था, लेकिन सन कौन सी थी? 1008 के में किया। ये पंजाब पर दूसरी बार आक्रमण था, ये पंजाब पर दूसरा आक्रमण था। मतलब जयपाल के बाद में पहला जयपाल पर छठवां आक्रमण जो था वो आनंदपाल पर किया, जिसमें पंजाब के शासक आनंदपाल को छाछ के युद्ध में वेहंद के मैदान में पराजित किया गया। इस युद्ध में प्रतिहार शासक राज्यपाल और चंदेल शासक गंड ने भी आनंदपाल की मदद के लिए सेनाएँ भेजी थी। याद रखना बच्चों, पहला जयपाल पर एक हज़ार में किया था, एक हज़ार आठ के अंदर, एक हज़ार आठ में इसी शासन पे आक्रमण किया, इसी के राजवंश में, जिसका तब कौन था राजा? आनंदपाल, उस पर आक्रमण किया। पंजाब पे दूसरा आक्रमण था। छाछ के युद्ध में वेहंद के मैदान में पराजित करने किया। इस युद्ध में राज्यपाल भी जो चंदेल शासक था, सॉरी शासक, प्रतिहार शासक राज्यपाल और चंदेल शासक गंड ने आनंदपाल की मदद के लिए सेनाएँ भेजी। एक हज़ार नौ सातवां आक्रमण जो था नारायणपुर अलवर, याद रखना बच्चों, राजस्थान में आक्रमण किया गया। फिर डायरेक्ट कब किया गया? ये सातवां आक्रमण था और दो एक हज़ार नौ में किया गया। फरिश्ता के अनुसार अजमेर, दिल्ली, अजमेर, उज्जैन, ग्वालियर, कालिंजर, कन्नौज के शासकों ने आनंदपाल की मदद की थी। अजमेर है, दिल्ली, उज्जैन, ग्वालियर, कालिंजर, कन्नौज के शासकों ने आनंदपाल की मदद की। एक हज़ार उन्नीस बीस ईस्वी में महमूद के विरुद्ध चंदेल शासक विद्याधर ने राजाओं का एक संघ बनाया। इम्पोर्टेंट नहीं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। चंदेल शासक विद्याधर ने राजाओं का एक संघ बनाया। उन्नीस बीस में अभी आया था ना, थोड़ी देर पहले मैंने बताया था, उन्नीस बीस में परास्त करने की कोशिश की पर परास्त न कर सका। तो बेटा ये संघ की वजह से, जिसमें कन्नौज का प्रतिहार शासक, कन्नौज का प्रतिहार त्रिलोचन पाल और हिंदू शाही त्रिलोचन पाल। एक तो कन्नौज में भी त्रिलोचन पाल हुआ है और एक हिंदू राजवंश में त्रिलोचन पाल हुआ है। इन दोनों को शामिल किया गया। उतबी ने मथ, ने मथुरा के वैभव के बारे में लिखा है कि महमूद ने एक ऐसा शहर देखा जिसका वैभव स्वर्ग के समान था। मथुरा के वैभव के बारे में उतबी कहता है कि महमूद ने एक ऐसा शहर देखा है जिसकी वैभव, भव्यता, वैभव स्वर्ग के समान है। कृष्ण का जन्म स्थान होने के कारण मथुरा को हिंदुओं का बेथलहम भी कहा जाता है। हिंदुओं का बेथलहम मथुरा। क्यों? क्योंकि वहाँ कृष्ण पैदा हुए थे। महमूद के भारत आक्रमण के अभियान। अब देखो बेटा, बहुत सारे अभियान हैं जिसमें अपने कम से कम सत्रह अभियान हैं। देखो, प्रथम अभियान जो किया था एक हज़ार एक एक में हिंदूशाही राज्यवंश के विरुद्ध, दूसरा है वही एक दो में हिंदूशाही राज्य का बेहिंद का अधिकार, तीसरा जो चो चा, चार में किया उच्च के शासक वजीरा पर आक्रमण, चतुर्थ एक हज़ार पाँच में मुल्तान पर, पांचवा सात के अंदर जो कि वो हिंद पंजाब में, छठा आक्रमण आठ में पंजाब नगरकोट में, सातवां एक हज़ार नौ में नारायणपुर अलवर में, आठवां एक हज़ार दस मुल्तान में। तो पाँच और पाँच दूनी दस, तो आप अगर मुल्तान का याद करना चाहोगे तो पाँच एकम पाँच और पाँच दूनी दस, दो आक्रमण हो गए। नौवा एक हज़ार तेरह में थानेश्वर, दसवां भी तेरह में हिंदूशाही राज्य राज्य पर, और ग्यारहवा एक हज़ार पंद्रह में कश्मीर पर। कश्मीर पे कब किया गया? एक हज़ार पंद्रह में। बारहवा एक हज़ार अठारह मथुरा और कन्नौज पर। एक हज़ार बीस में तेरहवा आक्रमण हुआ था बुंदेलखंड में। फिर उसके बाद में चौदहवा एक हज़ार इक्कीस में ग्वालियर और कालिंजर पर। एक हज़ार चौबीस में अहिलवाड़ा गुजरात और लोधा लोधार्ग जैसलमेर में। सोलहवा एक हज़ार पच्चीस में सोमनाथ मंदिर गुजरात में और सत्रहवा एक हज़ार सत्ताईस में सत्रह सत्रह में दस जोड़े सत्ताईस और ये अंतिम आक्रमण है। पच्चीस में जो था वो था कौन सा बेटा? सोमनाथ गुजरात में। जो चौबीस और पच्चीस दोनों ही सोमनाथ, सॉरी, दोनों ही गुजरात के सीमा पे ही किए गए हैं। जैसे चौबीस में जो आक्रमण हुआ अहिलवाड़ा वाड़ा गुजरात में और पच्चीस में सोमनाथ मंदिर गुजरात में, ये दोनों ही आक्रमण चौबीस पच्चीस में लगातार हुए। अब आपको तेरह तेरह का याद रखना है तो केवल तेरह तेरह याद रखो। थानेश्वर और हिंदूशाही राज्य, थानेश्वर और हिंदूशाही राज्य। कश्मीर में एक ही बार आक्रमण किया, कश्मीर में पंद्रह और पाँच मुल्तान, दस उल्टा कर दो तो भी मुल्तान ही आ जाएगा। फिर उसके बाद में अठारह देख लो मथुरा और कन्नौज पर।
बीस, दस दूनी बीस, बीस में बुंदेल, ब बीस, ब बुंदेलखंड। इक्कीस ग्वालियर कालिंजर और चौबीस अहिलवाड़ा, पच्चीस सोमनाथ और सत्ताईस में सिंध। इस तरह बेटा याद करने की कोशिश करनी है अपन को। आगे देखते हैं, सोमनाथ के आक्रमण के समय गुजरात का शासक कौन था? गुजरात का शासक था भीम प्रथम। सोमनाथ जब 1025 में जब आक्रमण किया उस समय कौन था? 1025 में सोमनाथ पर भीम प्रथम शासक था। उत्तबी लिखता है कि सोमनाथ के शिव मंदिर पर आक्रमण में से महमूद को इतनी धनराशि प्राप्त हुई जितनी अन्य सभी अभियानों से भी नहीं हुई। 1015, वही 1015 रट लो, कश्मीर के लोहकोट दुर्ग को जीतने का असफल प्रयास किया। लोहकोट दुर्ग कश्मीर में कौन से स्थान पर लोहकोट दुर्ग को जीतने का प्रयास किया गया? ये गजनवी की सेना की प्रथम पराजय थी, याद रखना। कश्मीर पर जब आक्रमण किया गया 1015 में तो लोहकुट दुर्ग को जीतने का प्रयास किया गया, लेकिन प्रथम पराजय यहाँ हासिल हुई। हालांकि 19-20 में भी उसको हासिल हुई थी विद्याधर को हराने के चक्कर में, लेकिन बेटा पहला जो पराजित हुई वो था 1015 कश्मीर। सिंध के जाटों खोखर के विरुद्ध 1027 ईस्वी में महमूद ने भारत पर अंतिम आक्रमण किया। 1027 में 1030 में महमूद की मृत्यु हो गई। ठीक है, अब देखते हैं, महमूद ने लाहौर व मुल्तान सहित पंजाब को गजनी साम्राज्य में मिला लिया। लाहौर, मुल्तान और पंजाब ये तीनों उसके ऑक्यूपाई हो गए, कब्जे में आ गए। लाहौर, मुल्तान और पंजाब, लाहौर, मुल्तान और पंजाब। उत्तर पश्चिम भारत में जारी किए गए गजनवी के गजनवी सिक्कों पर अरबी व कश्मीर में प्रचलित शारदा लिपि में लिखे लिपि में लिखे गए द्विभाषीय लेख हैं। कश्मीर में प्रचलित शारदा लिपि में और अरबी लिपि में लिखे गए द्विभाषीय लेख हैं। गजनवी ने संस्कृत लेख युक्त चांदी के सिक्के चलाए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आप सोचेंगे कि भाई है तो मुसलमान, लेकिन चला रहा है ये किसमें? संस्कृत में में सिक्के चलाए, जिन पर अव्यक्त में एक मुख मोहम्मद अवतार नृपति महमूद शारदा लिपि में उत्कीर्ण किया गया है। महमूद व उसके उत्तराधिकारी मसूद ने हिंदुओं को बड़ी संख्या में रोजगार दिया। याद रखना बच्चों, Mahmud gajnavi का उत्तराधिकारी कौन था? मसूद।
इनमें सेवंद राय व तिलक के नाम प्रमुख हैं, जो कि उच्च पदों पर नियुक्त थे। मतलब हिंदुओं में सेवंद राय का नाम और तिलक का नाम इम्पोर्टेंट आता है, जो कि ज़्यादा ही उच्च पदों पर नियुक्त थे। Mahmud gajnavi के दरबार में अलबरूनी, बेहाकी, उत्तबी, फिरदौसी व अंसारी जैसे कवि विद्वान थे। फारस व कवि उजारी, खुरासान का विद्वान तुसी विद्वान और असदी फारूकी भी इसके दरबार में थे। अब बेटा आगे कब पढ़ाऊंगी आपको कल, फिर कल मिलते हैं, आगे इसको आगे बढ़ाते हैं। Okay, thank you, bye.